आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन कह रहा है the following line graph shows the number of student, number of student show कर रहा है line graph enrolled in two different courses B.Tech and Medical, दो कोर्सेज हैं in a college during 2013 to 17। Study the given chart carefully and answer the following questions. तो देखो क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे, क्वेश्चन पूछा है number of students enrolled in B.Tech in the year 2014 and 15 together was what percent percentage of total number of student enrolled in Medical. Medical में जो एनरोल किया इन 2015। तो देखो हम सबसे पहले तो क्या करेंगे, number of student enrolled in B.Tech find out कर लेंगे 2014 और 15 का प्लस, और डिवाइड बाय Medical के स्टूडेंट से डिवाइड कर देंगे, मल्टीप्लाई बाय 100। तो देखो B.Tech के जो स्टूडेंट है उनको कौन सी लाइन रिप्रेजेंट कर रही है, जिसमें रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल है, और Medical वाली, Medical वाले स्टूडेंट को ट्रायंगुलर वाली लाइन रिप्रेजेंट कर रही है। तो total number of student in B.Tech in 2014 and 15 find out करना हमें। तो total number of student in B.Tech 2014 and 15, तो देखो कितना होगा। 2014 की अगर हम बात करें तो B.Tech की बात हो रही है तो इस पॉइंट की बात होगी, और 15 में इस पॉइंट की बात होगी B.Tech के लिए। तो दोनों पॉइंट्स की वैल्यू क्या आएगी, देखो इस पॉइंट, ये पॉइंट किसके बीच में लाई करता है, 200 एंड 250 के बीच में लाई करता है, और 200 एंड 250 के बीच में 5 लाइन है, हर एक लाइन फिर 10 को रिप्रेजेंट करेगी। तो देखो इस वाली लाइन की वैल्यू 200 है, इसकी 210, इसकी 220 और इस वाली लाइन की 230 है। 230 स्टूडेंट हो गए 2014 में। ऐसे ही 15 की अगर हम बात करें तो 15 देखो 300 एंड 350 के बीच में लाई करता है, तो सेकंड लाइन पे है ये पॉइंट, तो यहाँ पर कितने होंगे 320 स्टूडेंट हो गए। तो टोटल स्टूडेंट हमारे पास कितने हो गए 230 प्लस 320, तो हमारे पास 550 स्टूडेंट्स हो गए B.Tech में। हम लिख सकते हैं 550 स्टूडेंट्स। ऐसे ही अगर हम बात करें Medical में कितने थे स्टूडेंट 2015 में, देखो 2015 की बात हो रही है और Medical की बात हो रही है, तो ट्रायंगुलर वाली पॉइंट की बात होगी 2015 यही है। तो इस पॉइंट की वैल्यू क्या होगी, देखो ये इस पॉइंट की वैल्यू एग्जैक्ट कितनी है, 250 है। तो हमारे पास number of student in Medical भी आ गया, number of student in Medical इन 2015 250 आ गया। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया 550 is what percent of 250, तो परसेंटेज इज इक्वल टू क्या होगा, 550 डिवाइड बाय 250 इंटू 100। सिंप्लीफाई कर लेंगे, 0 से 0 कट गया, 25 से ये 4 टाइम्स कट गया, तो 55 इंटू 4 220। तो ये हमारे पास क्या आ गया, परसेंटेज आ गया। तो ऑप्शन 4 में गिवन हमें 220, तो option 4 is the correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।